Friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे सऊदी अरबियन लीग के मैच के बारे में, जो गाइस खेला जाए यहाँ से अल इत्तिफाक और अल रायद एफसी के बीच में होने वाले इस मैच के बारे में। तो गाइस इस वीडियो में इन दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म और इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे, कौन से प्लेयर ने कितना गोल किए हैं और कितना असिस्ट किए हैं। और गाइस बात करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती हैं तो क्या रहता है इन दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड, और गाइस वो कौन से प्लेयर है जो कंसिस्टेंट गोल करते हैं इन दोनों टीमों की तरफ से। और कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जिनका ड्रीम इलेवन पर काफ़ी लो सिलेक्शन रहेगा और उन्हें आप अपनी स्मॉल लीग टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हो। वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद और प्लेयर का कंप्लीट रिकॉर्ड देखने के बाद। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं सऊदी अरबियन लीग की जो पॉइंट्स टेबल है, उस पॉइंट्स टेबल पर इन दोनों टीमों क्या रहते हैं पॉइंट स्टैंडिंग। तो एक बार नजर डालते हैं पॉइंट्स टेबल पर। तो गाइस फिलहाल हम आ चुके हैं सऊदी अरबियन लीग की जो पॉइंट्स टेबल वहां पर। तो सबसे पहले नजर डालते हैं अल इत्तिफाक यहां से सिक्स्थ पोजीशन पर, वहीं पर बात करते हैं अल रायद यहां से टेंथ पोजीशन पर है। तो गाइस अल इत्तिफाक ने 28 मैच खेले हैं, जिसमें से 12 मैच तो इस टीम ने विन किए, 5 मैच ड्रॉ खेले हैं और 11 मैच इस टीम ने लॉस किए हैं। 45 गोल स्कोर किए हैं और 46 गोल इस टीम ने डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं। तो गाइज 28 मैच में 45 गोल स्कोर करना आप मान सकते हो जो इसका अटैक है, प्रत्येक मैच में 1.6 गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज रखता है। वहीं पर बात करते हैं इसने 28 मैच में 46 गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड किए, तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में 1.6 गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में कम से कम वन गोल पर मैच स्कोर करते हैं, कभी कभी तो ये टीम दो गोल भी स्कोर कर देती है, लेकिन डिफेंसिव वाइज वही परफॉर्मेंस रहा कि कम से कम वन गोल स्कोर कंसीड करती है और कभी कभी तो ये टीम बेहतर टीम के सामने दो गोल स्कोर भी कंसीड कर देती है। अब गाइस बात करते हैं जो अल रायद है, इसने 28 मैच खेले हैं, जिसमें से 10 मैच तो इस टीम ने विन किए, 5 मैच ड्रॉ खेले हैं, 13 मैच इस टीम ने लॉस किए हैं, 41 गोल स्कोर किए हैं और 42 गोल इस टीम ने डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं। तो गाइस 28 मैच में 41 गोल स्कोर करना आप मान सकते हो जो इसका अटैक है, प्रत्येक मैच में 1.4 गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज रखता है। वहीं पर बात करते हैं इसने 28 मैच में 42 गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड किए, तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में 1.5 गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में कम से कम वन गोल पर मैच स्कोर करते हैं, लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में वन गोल स्कोर कंसीड करते हैं और कभी कभी तो एक बेहतर टीम के सामने टीम दो गोल भी स्कोर कंसीड कर देती है। तो गाइज अब बात आती है कि किस टीम को हम अपनी ड्रीम इलेवन टीम में एक फेवरेट टीम मान चले इन दोनों टीमों से। तो गाइज मैं यहाँ से फिलहाल के लिए अल इत्तिफाक को एक फेवरेट टीम मानने चलता हूँ। क्यों? क्योंकि ये मैच इसी का होम ग्राउंड में होने वाला और जब भी अल इत्तिफाक अपने होम ग्राउंड मैच खेलती है अटैकिंग वाइज परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहता है, लेकिन डिफेंसिव वाइज जल्दी से टीम गोल कंसीड नहीं करती। लेकिन गाइज बात करेंगे जब ये दोनों टीम आपस में हेड टू हेड मैच खेलती है तो क्या परफॉर्मेंस रहता है इन दोनों टीमों का हेड टू हेड में, और वहां से क्लियर हो जाएगा कि कौन सी टीम इस मैच में एक फेवरेट टीम होने वाली हमारी स्मॉल लीग टीम के लिए ड्रीम इलेवन पर। तो गाइस देख लेते हैं इन दोनों टीमों का हेड टू हेड।
तो गाइज इन दोनों टीमों के बीच में पिछले पांच हेड टू हेड मैच हुए हैं, जिसमें से अल इत्तिफाक ने तीन मैच विन किए हैं और एक मैच ड्रॉ खेला है और एक ही मैच इस टीम ने लॉस किया है। 2.2 गोल पर मैच स्कोर किया है अल इत्तिफाक ने, लेकिन 1.2 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया है। तो अटैकिंग वाइज अल इत्तिफाक कम से कम इस टीम के सामने कम से कम दो गोल स्कोर करती है और डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं वन गोल पर मैच स्कोर कंसीड कर देती है। अब गाइज बात करें जो पिछला मैच इन दोनों टीमों के बीच में हुआ था, अल इत्तिफाक थ्री टू से इस मैच को विन कर गई थी और उससे पिछले मुकाबला अल इत्तिफाक फोर जीरो से विन कर गई थी। तो दोनों मैच यहाँ से आप देख सकते हो रिसेंटली अल इत्तिफाक ने ही विन किया है और उससे पिछले मुकाबला अल रायद ने थ्री टू से विन किया और फिर यहाँ से अल इत्तिफाक ने टू वन से विन किया और फिर इन दोनों टीमों के बीच में एक मैच हुआ जीरो जीरो से ड्रॉ। तो रिसेंटली जो दो मैच हैं वहाँ से अल इत्तिफाक ने विन किए हैं और यहाँ से आप देख सकते हो एक मैच इन दोनों टीमों के बीच में ड्रॉ भी हुआ और एक मैच यहाँ से अल रायद ने विन किया, बल्कि दोनों टीमों की तरफ से गोल स्कोर होते नजर आते हैं। तो अल इत्तिफाक इस टीम के सामने कम से कम दो गोल स्कोर करती है, तो इसका मतलब कि ये टीम इस मैच में एक फेवरेट टीम होने वाली हमारी समोली की टीम के लिए। लेकिन डिफेंस वाइज ये टीम कहीं ना कहीं गोल कंसीड करती है। तो हेड टू हेड में तो यहाँ से अल इत्तिफाक का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छा रहा है। अब बात करते हैं इन दोनों टीमों का जो रिसेंट फॉर्म है, रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग क्या परफॉर्मेंस इन दोनों टीमों का, तो देख लेते हैं यहाँ सबसे पहले अल इत्तिफाक का जो रिसेंट फॉर्म है, पिछले छः मैच में से तीन मैच तो विन किए हैं और तीन ही मैच ड्रॉ खेले हैं और वन मतलब तीन मैच लॉस किए और 1.7 गोल पर मैच स्कोर किया है और 1.8 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया है। अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में कम से कम वन गोल पर मैच स्कोर करते हैं, कभी कभी तो ये टीम दो गोल भी स्कोर स्कोर कर देती है। लेकिन डिफेंसिव वाइज वही परफॉर्मेंस रहा, डिफेंसिव वाइज गोल कंसीड भी करती है और अटैकिंग वाइज गोल करती भी है। तो गाइस बात करें जो पिछला मैच अल इत्तिफाक अपना थ्री टू से अल बातिन के सामने लॉस करके आ रही है, उससे पिछले मुकाबला बहरीन के सामने इसने टू वन से विन मतलब लॉस किया और फिर यहाँ से आप देख सकते हो थ्री फोर से मतलब फोर थ्री से विन किया और वन जीरो से विन किया और थ्री वन से लॉस किया और वन जीरो से विन किया। तो रिसेंटली इसने आप देख सकते हो दो मैच विन किए हैं जो कि इसने गोल स्कोर कंसीड नहीं किया। अटैकिंग वाइज परफॉर्मेंस किया लेकिन डिफेंसिव वाइज काफ़ी अच्छा रहा है कि गोल कंसीड नहीं किया। और एक मैच इस टीम ने और विन किया जो कि दोनों टीमों की तरफ से हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला। और यहाँ से दो मैच इस टीम ने लॉस तो किए हैं लेकिन उस लॉस में भी इसने स्कोर किया है, मतलब गोल स्कोर किया और डिफेंसिव वाइज भी गोल कंसीड किया। तो यहाँ से यही चीज़ देखने को मिले कि ये टीम कम से कम दो गोल स्कोर करती है प्रत्येक मैच में, लेकिन डिफेंसिव वाइज भी ये टीम आप मान सकते हो एवरेज परफॉर्मेंस है कि दो गोल कभी कभी एक गोल पर मैच स्कोर कंसीड कर देती है। तो रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग यहाँ से अल इत्तिफाक का परफॉर्मेंस अप डाउन अप चलता आ रहा। लेकिन गाइस बात करते हैं जो अल रायद रायद है, इसका जो रिसेंट फॉर्म है पिछले छः मैच में से तीन मैच विन, एक मैच ड्रॉ और दो मैच लॉस किए हैं। 1.3 गोल पर मैच स्कोर किया, 1.3 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। अटैकिंग वाइज आप मान सकते हो नॉर्मली वन गोल पर मैच स्कोर करती है, डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं ये टीम वन गोल कंसीड कर देती है। अब गाइस बात करें जो अल रायद अपना पिछला मैच अल नसर के सामने थ्री वन से लॉस करके आ रही। उससे पिछले मुकाबले इसने टू वन से लॉस किया और फिर यहाँ से वन जीरो से विन, फिर यहाँ से थ्री टू से विन और फिर इस टीम ने वन वन से ड्रॉ भी खेला और वन जीरो से विन भी किया। तो इस टीम ने भी दो मैच ऐसे खेले हैं जिसमें इसने गोल स्कोर किया लेकिन डिफेंसिव वाइज गोल कंसीड नहीं किया। तो एक मैच इस टीम ने ड्रॉ खेला है स्कोरिंग वाइज और दो मैच इस टीम ने भी लॉस किया लेकिन उस लॉस में भी इसने कम से कम वन गोल पर मैच स्कोर किया है। तो अटैकिंग वाइज परफॉर्मेंस मान सकते हो कि वन गोल स्कोर करते और डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं कभी कभी ये टीम वन गोल या टू गोल पर मैच स्कोर कंसीड करते। तो गाइस इन दोनों टीमों को पॉइंट्स टेबल देखने के बाद और इन दोनों टीमों रिसेंट फॉर्म देखने के बाद और इन गाइस इन दोनों टीमों का हेड टू हेड देखने के बाद क्या चीज़ देखने को मिलती है, तो ये चीज़ देखने को मिलती है कि जो अल इत्तिफाक है हेड टू हेड में कम से कम दो गोल स्कोर करते और एक गोल कंसीड करते। रिसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग भी आप मान सकते हो नॉर्मली दो गोल स्कोर करते और डिफेंसिव वाइज भी दो गोल कंसीड कर देती है एवरेज के हिसाब से। अब पॉइंट्स टेबल पर भी यही चीज़ देखने को मिली कि अल इत्तिफाक जो है टीम कम से कम one point five, one point six, one point six के अनुसार तो आप मान सकते हो नॉर्मली एक या दो गोल पर मैच स्कोर करते, लेकिन डिफेंसिव वाइज भी गोल कंसीड करते। तो यहाँ से क्या चीज़ देखने को मिली इन दोनों टीमों को पॉइंट्स टेबल देखने के बाद और इन दोनों टीमों को रिसेंट फॉर्म देखने के बाद और हेड टू हेड देखने के बाद कि दोनों टीमें स्कोर भी करती हैं और डिफेंसिव वाइज गोल कंसीड भी किए हैं। तो इस मैच के जो स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या हो सकता है, मैं गाइस इस मैच का स्कोर लाइन prediction टू गोल यहाँ से अल इत्तिफाक और वन गोल कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल सकता है अल रायद। तो टू वन के प्रेडिक्शन के अनुसार इस मैच में जो हमारी समोली टीम बनेगी ड्रीम इलेवन पर वो बनाने वाले हैं इस मैच में। अब गाइस बात करते हैं इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं। तो सबसे पर नजर डालेंगे अल इत्तिफाक के प्लेयर्स के बारे में, फिर गाइस बात करेंगे अल रायद के जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में, कौन से प्लेयर ने कितना गोल कितना असिस्ट किए। तो सबसे पर नजर डालते हैं अल इत्तिफाक के प्लेयर्स के बारे में। और उससे पहले अगर आप नए हो और आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो का सबसे ऊपर वाला कमेंट है जो आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा और लिंक के माध्यम से ही आपको Telegram Channel को ज्वाइन करना। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो बहुत सारे फेक चैनल हैं, उन चैनल पर आप पहुंच जाओगे तो वहाँ, वहाँ पर आपको इस मैच की जो भी अपडेट रहेगी नहीं मिल पाएगी। तो गाइस बात करते हैं सीधे मुद्दे के प्लेयर्स वाइज कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो सबसे पहले नजर डालते हैं अल इत्तिफाक के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइज अल इत्तिफाक की टीम की तरफ से जो फिलहाल के टाइम पर हाईएस्ट गोल टेकर वालिद है अजारू है जिसने आठ गोल किए हैं और इस टीम की तरफ से हाईएस्ट गोल टेकर भी है। और वहीं पर बात करते हैं फिलिप किस जिसने आठ गोल किए हैं, लेकिन आठ के आठ गोल इस टीम की तरफ से इसने पेनल्टी में किए हैं। तो इस टीम की तरफ से जो फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर है वो आपको फिलिप किस देखने को मिलेगा। वहीं पर बात करते हैं third highest goal taker Naeem सैलिट है जिसने सलीटी जिसने आठ गोल किए, लेकिन एक गोल इसने पेनल्टी में किया कब, जब यहाँ से फिलिप किस मतलब फील्ड में नहीं थे। तो यहाँ से ये टॉप थ्री पिक को तो आपको पिक करके चलना ही चलना। वहीं पर बात करते हैं fourth highest goal taker Mohammed Al Koya की भी जिसने सात गोल किए हैं और इसका सिलेक्शन ड्रीम इलेवन पर वेरी हाई और इसको कैप्टन बना रही जनता पचास परसेंट, अब आप देख सकते हो। और बाकी का आपके सामने रिकॉर्ड आप सारे प्लेयर्स का आप स्क्रीनशॉट ले लेना। अब बात करते हैं जो इस टीम तरफ जो हाईएस्ट असिस्ट कौन से प्लेयर निकालें तो उसके बारे में एक बार नजर डाल लेते हैं। तो गाइज इस टीम की तरफ जो हाईएस्ट असिस्ट टेकर फिलहाल के टाइम पर नईम शलीटी है जिसने छः असिस्ट किए हैं और इस टीम की तरफ से थर्ड हाईएस्ट गोल टेकर भी है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा आपको अपने ड्रीम इलेवन टीम में कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस के लिए। अब बात करते हैं मोहम्मद अल कुआ की भी, जिसने पाँच असिस्ट किए हैं और सात गोल किए हैं, तो इसको आप अपने ड्रीम इलेवन टीम पिक के चलना ही चलना। वहीं पर बात करते हैं डोकारा, जिसने पाँच गोल किए हैं, मतलब असिस्ट हैं, पाँच असिस्ट किए हैं, और यहाँ सोजा जिसने चार असिस्ट किए हैं। और सोजा का एक बात बता दूं कि ये ने अपनी टीम तरफ सबसे ज़्यादा शॉट लेने वाला प्लेयर है और इसने अभी तक इकसठ शॉट लिए हैं, मतलब अट्ठाईस मैच में। तो आप देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा शॉट लेने वाला के चांस रहते हैं गोल करने के, लेकिन इसका गोल में थोड़ा सा कंट्रीब्यूट कम रहता है, लेकिन प्लेयर क्वालिटी का है, ब्राज़ील का है, तो ब्राज़ीलियन प्लेयर के बारे में आपको पता होता है कि मतलब फुटबॉल के लिए ही जाने जाते हैं, तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू लाइनअप इसको हम पिक करके चलेंगे। अब बात करते हैं और सारे प्लेयर्स का आपके सामने रिकॉर्ड, आप स्क्रीनशॉट ले लें, इंपॉर्टेंट प्लेयर मैंने टिक मार्क किए हैं। अब बात करते हैं जो सेकंड टीम अल रायद है, जो उसके प्लेयर्स हैं उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितना असिस्ट किए हैं, तो सबसे पहले नजर डालते हैं अल रायद के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइज अल रायद की टीम की तरफ से जो हाईएस्ट गोल टेकर फिलहाल के टाइम पर करीम अल कलीम मतलब करीम अल करीम इल बैरकाउई, जिसने चौदह गोल किए हैं और इस टीम की तरफ से इसने चार गोल पेनल्टी में किए हैं, तो फर्स्ट चॉइस गोल टेकर भी है, फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर भी है, तो ये आपको अपनी टीम ड्रीम इलेवन टीम में कैप्टन भी बना के चल सकते हो। वहीं पर बात करते हैं second highest goal taker Al Morgan, जिसने छः गोल किए हैं, तो ये कि इसका सिलेक्शन है ना जो वो बहुत नॉर्मल, आप मान सकते हो कि इसका सिलेक्शन मेरे अकॉर्डिंग पंद्रह या दस परसेंट है, तो आप देख सकते हो इसकी क्वालिटी क्या है फिलहाल टाइम। अब बात करते हैं इस टीम की तरफ जो थर्ड हाईएस्ट गोल टेकर यहाँ से डजूम है, जिसने तीन गोल किए हैं और एक गोल इसने पेनल्टी में किया, तब पेनल्टी में जब यहाँ से करीम अल बैरकोई नहीं खेल रहा था इस मैच को। अब बात करते हैं फोर्थ हाईएस्ट गोल टेकर आपको यहाँ से अल शाहली, जिसने तीन गोल किए और बाकी के सारे प्लेयर्स का आपके सामने रिकॉर्ड, आप स्क्रीनशॉट ले लें, इंपॉर्टेंट प्लेयर को टिक मार्क किया हुआ तो आप इन्हें पिक करके चलना ही चलना। अब बात करते हैं जो इस टीम तरफ जो हाईएस्ट असिस्ट कौन से प्लेयर निकाले, तो उसके बारे में एक बार नजर डालें। तो गाइज इस टीम की तरफ से जो highest assist taker second highest goal taker है, जो इस टीम की तरफ से तीन मतलब पाँच असिस्ट कर चुका है, तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, इसका गोल में भी नाम है और असिस्ट में भी नाम है। और वहीं पर बात करते हैं मोहम्मद अल शाहली, जो कि गोल प्लस असिस्ट दोनों में कंट्रीब्यूट तीन गोल कर चुका है और तीन और चार असिस्ट कर चुका है, इंपॉर्टेंट रहेगा। वहीं पर बात करते हैं मार्को मैरिन, जिसने तीन असिस्ट किए हैं और यहाँ से डजू में जिसने दो असिस्ट किए और बाकी का आपके सामने रिकॉर्ड, आप स्क्रीनशॉट ले लेना कि खुद की टीम बनाने में इन प्लेयर्स का रिकॉर्ड किफ़ायत रहेगा। यहाँ से ड्रीम इलेवन टीम इन दो को तो पिक करके चलना है बात। अब बात करते हैं इस मैच में जो हमारी समोलिक टीम है टू वन की प्रेडिक्शन के अनुसार क्या रहने वाले ड्रीम इलेवन पर, तो देख लेते हैं यहाँ से ड्रीम इलेवन की टीम। नहीं तो गाइज आप अपना Telegram Channel सर्च कर सकते हो at the rate cricket pod. जैसे आप at the rate cricket pod search करोगे तो आपको दो चैनल दिखाई दे, देखने को मिलेंगे, जिसमें एक में अड़सठ सौ प्लस के सब्सक्राइबर जो कि हमारा है नहीं है, हमारा है जिसमें आपको तिरसठ सौ प्लस के सब्सक्राइबर देखने को मिलेंगे।
उसी Telegram Channel को ज्वाइन करना। यहाँ पर आपको फाइनल टीम और फाइनल अपडेट जो इस मैच की कोई भी प्लेयर वाइज वो आपको Telegram Channel पर डाल दी जाएगी। और यहाँ की एक खासियत और जो इस चैनल है ना वो उसकी पोस्ट कम से कम आपको प्रत्येक पोस्ट पर वन थाउजेंड प्लस के व्यूज़ देखने को मिलेंगे। उसी Telegram Channel को आप ज्वाइन कर सकते हो और इससे ही पता चलता है कि चैनल फेक है या एक्चुअल है, क्योंकि जो फेक चैनल है ना वो बना हुआ है उसका जो व्यूज़ देखने को मिलेंगे कम से कम आपके लिए सौ से कम ही देखने को मिलेंगे, उतना मैं बोल रहा हूँ, कम से कम तीस से पैंतीस देखने को मिलेंगे। उस Telegram Channel को आपको ज्वाइन नहीं करना। तो सबसे बेस्ट तरीका कि वीडियो को डिस्क्रिप्शन से और इस वीडियो को लिंक से, जो आप Telegram Channel का लिंक दिया हुआ ना हमने वीडियो को नीचे कमेंट में भी और डिस्क्रिप्शन में भी, वहाँ से आप ज्वाइन कर लेना, सबसे बेस्ट तरीका रहेगा। अब बात करते हैं इस मैच में क्या रहने वाली है जो हमारी समोली टीम है टू वन की प्रेडिक्शन के अनुसार। तो देख लेते हैं यहाँ से ड्रीम इलेवन की टीम टू वन की प्रेडिक्शन के अनुसार। तो गाइस फिलहाल के लिए हमारी जो समोलिक टीम है यहाँ से वालिद अजारो को कैप्टन रखा है और करीम अल बैरकोई को वाइस कैप्टन रखा। क्यों? क्योंकि ये अपनी टीम तरफ से हाईएस्ट गोल टेक रहे हैं और हमारे जो स्कोर लाइन प्रेडिक्शन इस मैच में टू वन की है। तो टू वन की प्रेडिक्शन की यही है कि दोनों टीमों की तरफ से गोल हो। तो फिलहाल के लिए ये टीम है जिसमें टू वन प्रेडिक्शन के अनुसार ये कैप्टन वाइस कैप्टन, लेकिन नईम सेलिटी को कैप्टन रख सकते हो, वाइस कैप्टन रख सकते हो। फिलिप किस जो इस टीम तरफ से असिस्ट मतलब पेनल्टी लिए हैं, आठ के आठ गोल पेनल्टी में किए, तो अगर इस मैच में पेनल्टी मिलेगी तो हाई चांस है ये भी पेनल्टी में कर सकते। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी आठ कर चुके भाई, तो पेनल्टी की ये टीम बहुत अर्न करती है, तो उसका अकॉर्डिंग ये एक इंपॉर्टेंट रहेगा और इसका सिलेक्शन मेरे हिसाब से ना के बराबर है। वहीं पर बात करते हैं मोहम्मद अल क्वाकीबी, इसका सिलेक्शन हाई है और इसको जनता फिफ्टी परसेंट कैप्टन बना रही है। अगर आपको इसको कैप्टन बनाना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्वालिटी है अंदर इसके। और यहाँ से हम अल जैन को पिक किया है और बाकी का आपके सामने सारे प्लेयर्स हैं जिनको पिक किया है और इंपॉर्टेंट है, ये वो प्लेयर हैं जिनका गोल असिस्ट हाई है। तो फिलहाल के लिए ये टीम है, ये टीम कब किस लिए, ये प्लेयर के बेस के अनुसार। लेकिन जो प्लेयर की जो लाइनअप आएगी, जो लाइनअप का अकॉर्डिंग जो प्लेयर की पोजीशन रहेगी उसका अकॉर्डिंग जो टीम रहेगी वो आपको मिलेगी Telegram Channel पर, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो के सबसे ऊपर वाले कॉमेंट में भी चेंज जरूर होगा, टीम में कुछ ना कुछ जरूर करेंगे। अब बात करते हैं, अगर आप नए हो और बिल्कुल नए हो और आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया, कर लेना, कोई दिक्कत नहीं वाली। और इंपॉर्टेंट बात ये भी है, अगर आप बिल्कुल नए हो और आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर क्या रहे हो यार, कर लो ना। नेक्स्ट मैच की वीडियो इसी यूट्यूब चैनल पर तो आएगी, तो बेल आइकन को प्रेस ठोक देना। और एक बात है, खुद का ख्याल रखना और चैनल को ना जरूर सब्सक्राइब करना, और अपना ख्याल बहुत ज़रूरी है अकॉर्डिंग टू कोरोना। मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, खुद का ख्याल रखना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।